Good morning students. आज हम आपके जो मैरी गोल्ड है इंग्लिश, उनकी टेक्स्ट बुक में जो सेकंड चैप्टर है जो हमने आधा किया था वो आज हम आगे करेंगे। यहाँ पे देखिए एक स्टोरी है, the bubble, the straw and the shoe. The bubble, bubble मतलब ये आपको पता है वो जब हम पानी होता है उसके ऊपर जो बुलबुले बनते हैं वो। फिर the straw, straw मतलब वो जो पानी पीने की ऐसे कुछ पीने की जो स्ट्रो होती है वो। एंड the shoe, shoe मतलब के शूज़ पहनने, पैरों में जो पहनने का होता है वो। तो इनकी एक ये स्टोरी है वो हम आज सुनेंगे। यहाँ पे देखिए, listen the enjoy the story. Once upon a time there were lived Bubble, Straw and Shoe. One day they went into the forest. Once upon a time, एक बार बबल, स्ट्रो एंड शू एक, वो तीनों एक साथ रहते थे। One day they went into the forest, एक दिन वो तीनों जंगल में गए। They came to a river, they did not know how to cross it. The shoe said, Bubble let us float on you. वो एक नदी के पास आए, वो नदी को देख के उनको पता नहीं था कि हम ये नदी को कैसे क्रॉस करें। The shoe, शू ने कहा कि बबल, आपके मतलब बबल है, आपको पता है कि वो जो बुलबुला होता है वो तैरता रहता है पानी में। तो बोला कि बबल आप मतलब एक साथ तैरना शुरू करो ऐसे। फिर आगे, no shoe, let straw stretch himself from one bank to other, then we can cross the river. फिर वो जो बबल था, बबल ने कहा कि नहीं शू, हम ऐसा नहीं करेंगे, जो स्ट्रो है उसको एक स्ट्रेच से, एक दूसरे से वहाँ पे हम स्ट्रेच करें। वो बोला कि हम ये जो स्ट्रो है उसको हम एक जग, एक रिवर मतलब एक नदी होती है उसके एक किनारे से लेके दूसरे किनारे पर हम स्ट्रेच करेंगे और उसके ऊपर से हम नदी क्रॉस करेंगे। So the straw stretch himself one bank to another. तो फिर वो स्ट्रो थी, आपको यहाँ पे देखो पिक्चर में दिख रहा है कि यहाँ पे जो स्ट्रॉ थी उसने क्या किया, यहाँ से लेके यहाँ तक उसने अपने आप को स्ट्रेच किया, मतलब लंबा किया। When the shoe jumped on the straw, जब शू है, आपको पता है कि शू है वो तो भारी होता है, तो शू ने जैसे ही आ, straw के ऊपर जंप किया it broke straw की क्या हालत हुई? वो बीच में से टूट गई। The shoe fell into the water with a loud splash और वो जो शू था, वो कहाँ कहाँ गया? पानी में एक ज़ोर से, पानी में ऐसे आवाज़ आई ज़ोर से और पानी में गिर गया। The bubble shook and shook with laughter and burst with a big bang और ये जो बबल था, वो shook and shook shook and shook का मतलब होता है शुक एंड शुक मतलब वो ज़ोर से ऐसे हिल डुल रहा था और burst with a big bang और एक बड़े से ज़ोर के धमाके के आवाज़ से वो फूट गया। अब हम ये आगे जो आपके ये क्वेश्चन आंसर है वो करेंगे। यहाँ पे देखिए, अब बस आपके दूसरे पेज पे है फिलिंग the blanks है ये। इसको यहाँ पे इसके आंसर दिए गए हैं और वो उसको हमने इसमें करने हैं। तो यहाँ पे है the straw himself from one bank to another bank. तो वहाँ पे क्या आएगा? ये आएगा स्ट्रेच। फर्स्ट में स्ट्रेच मतलब उसने अपने आप को लंबा किया, स्ट्रेच किया। तो फर्स्ट में आएगा ये स्ट्रेच। फिर है the shoe blank on the straw. और फिर आपको पता है कि शू ने वो straw के ऊपर क्या किया? तो जंप किया। वहाँ पे क्या किया? जम्प्ड। तो ये आएगा सेकंड में। फिर वहाँ पे आएगा the bubble blank and blank with laughter and blank with a big bang. तो वहाँ पे बबल ने क्या किया? तो बबल वो शुक, और यहाँ पे भी shook, shook and shook with laughter और एंड यहाँ पे आएगा लास्ट में आएगा बर्स्ट। ये शुक एंड शुक दो बार आएगा और यहाँ पे लास्ट में आएगा ये बर्स्ट। वो एक धमाके के साथ बबल फूट गया। फिर यहाँ पे नीचे है उसको आपको यहाँ पे ऐसे ये ऐसे पहुंचाना है, टॉटपेल को वहाँ पे फ्रॉग वहाँ पे पहुंचाना है। फिर है यहाँ पे देखिए draw the bubbles and trace से लेटर it found. आपको यहाँ पे बबल्स को भी ट्रेस करना है और यहाँ पे ये देखिए जैसे ये है तो यहाँ पे ये ऐसे बबल्स है तो ये बबल्स को भी ऐसे ट्रेस करेंगे और बीच में ए, फिर यहाँ पे ये दूसरा बी, ये पूरा ऐसे करना है आपको। फिर है match the balls, match the balls With the numbers now trace the numbers यहाँ पे देखिए आप करेंगे one two three four five six seven तो सेवन तो हमें क्या करना है इसको? सेवन से मिलाना है और फिर सेवन को ट्रेस भी करना है। तो ये आपको काउंट करके एक दूसरे से ऐसे मैच करवाना है। फिर ये एक एक्टिविटी है। Look at this object put them into a tub of water say which one will float and which one will sink ये एक एक्टिविटी है। आप वहाँ पे एक कोई भी छोटी सी बकेट लेंगे। बकेट मतलब वो पानी की जो आपकी डोल होती है वो। और उसमें ये देखिए, ये चीज़ों में से आपके पास जो चीज़ हो, वो आप पानी में डालेंगे। और इसमें से आपको देखना है कि कौन सी चीज़ फ्लोट कर रही है और कौन सी चीज़ वहाँ पे पानी में सिंक मतलब नीचे बैठ जा रही है। आपको पता है जैसे हम स्टोन डालेंगे तो स्टोन पानी में नीचे बैठ जाता है। और ये पंख है, यहाँ पे फेदर दिया गया है तो वहाँ पे वो फेदर होता है, वो पानी के ऊपर तैरता है। तो ये सारी चीज़ों में से आपके पास जो अवेलेबल हो उसमें से ये आज आप एक एक्टिविटी करेंगे और इसके मुझे फ़ोटो या वीडियो भेजेंगे। फिर ये लास्ट वाला पेज है, draw the well, colour it and say the rhyme aloud. यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको ऐसे ड्रॉ करना है, यहाँ पे देखिए ऐसे, और बीच में भी यहाँ पे जहाँ जहाँ है आपको वो ड्रॉ करना है और लास्ट में इसमें आपको कलर भी करना है। ये आप इसमें कलर करेंगे, ये देखिए यहाँ पे। फिर है ये एक छोटी सी ये राइम है, A bell fell in the well, a bell fell in the well, ding dong ding dong bell, a bell fell in the well, ding dong ding dong bell. तो आज आपका ये यहाँ यहाँ तक आपका ये हमारा यहाँ सेकंड चैप्टर फिनिश हुआ। तो आपको इसमें एक एक्टिविटी करनी है और ये फिनिश करना है, ठीक है। Thank you.